मेरी शादी की तारीक ते हो जाएगी तो मैं घर में मुवीज को लेके सब के अपने अपने टेस्ट उपे हैं सम लाइक कॉमेडीज, सम लाइक थ्रिलर्स किसी को साइफाई पसांद आती हैं तो किसी को एक्शन सॉरी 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 अब ये नहीं हाँ, अब ठीक है, ध्यान रखा करो यार, वीडियो बच्चे भी देख रहे हैं और बुडे भी अंकिल अंकिल, मुझे तो ना कार्टून अच्छी लगती है बेटा, कोई धार्मिक पिच्चर के बारे में बटाओ ना खामोश, चपडगंजू यान रहे कि पसंद अपनी अपनी और ख्याल अपना अपना बिल्कुल ठीक कहा हाँ आपने ये वाली जो फिल्में ताजी ताजी रिलीज हो रही हैं भईये इनके बारे में तो ये ही कुछ बताएगा कि कांची पॉपकर्ण और पार्किंग के बैसे वेश्ट नहीं होने देगी क्रेजी कुराना is back with your regular dose of fun Director Pierre Morrell, known for Taken, District 13, From Paris with Love, The Gunman movies come with yet another going-to-be blockbuster film Peppermint starting Jennifer Garner of the Electra, The Invention of Lying, Delos Buyers Club It is basically a vigilante or you can say a revenge film जिसमें एक mother, अपने husband और daughter के murders का justice खुद ही करती है because सब पुलिस वाले और justice system साले सब मिले हुए है बॉलिवूड का plot लगता है मुझे तो बट हमें सब को देख के अच्छा लगता है जब कोई कानून को अपने हाथ में लेता है वैसे लेना नहीं चाहिए but you have to definitely see the movie क्योंकि trailer बहुत solid cinematography, lots of violence, great acting और अच्छी direction की खुश्बू दे रहा है I can smell the success of this movie ओ, shit, नहीं नहीं, गलती लगए अरे यार, यह तो पकॉडों की खुश्बू है बारिश होने वाली है और कहीं आसपास में पकॉडे तले जा रहे हैं लगता है Anyway, coming back to the video, this movie is going to be definitely a success राजी, परमानू, गोल्ड के बाद एक और patriotic film आई है, पल्टन Writer, producer, director, JP Dutta की expertise है Bollywood की patriotic war, history, action movies बनाने की अब क्योंकि Border, Refugee, L.O.C. Cargill जैसी hit film में बनाई है इसलिए same set formula पे 15 साल बाद फिर से ले आया है movie पल्टन को ट्रेलर से तो लगता है कि Border Part 2 ही है, but then again, war movie में ज्यादा difference क्या दिखा सकते हैं वैसे हम public के लिए अच्छा ही है कि 1967 की Indian Army की इस जीत के बारे में पता चलेगा जो 1962 में China War की हार के बाद मिली थी कास्ट बढ़िया है, जैकी श्रॉफ है, जो आने वाले टाइम में एक मल्यालम फिल्म, एक गुजराती फिल्म, एक पंजाबी और एक तमिल और एक इरानियन फिल्म में नजर आएंगे वैसे उन्होंने मराथी, कनड़ा और बंगाली फिल्मों में भी काम किया हुआ है तो थोड़ा disappointment हो सकती है, अगर मुवी के बाद का एक अच्छा critic review चाहिए, तो मेरे दोस्त रॉनक कोटेचा का review जरूर देखिए, link is in the description below, you can go to his channel and subscribe to for some honest reviews in plain and decent language अगर आप different type की war movie देखना चाहते हैं, तो देख सकते हैं हलका, जी हां, हलका में आपका mood तो हलका किया ही जाएगा, क्योंकि इसमें main character के पेट के हलके होने के around picture बनाई गई है भई माना की director producer निला मधब के नाम में निला आता है, पर कुछ जादा ही नहीं हो गया, जब वो अपनी हर picture को पानी के आसपास बनाने लग गए हैं जल परी, कॉर्ण कितने पानी में और अब हलका, अरे इसमें भी तो पानी यूज करेंगे पेट हलका होने के बाद, वैसे निला साब ने पानी से हटके कड़वी हवा भी बनाई थी, ज़रा कुछ जादा influence रहते हैं हवा पानी से, तथास्तू, रन्वीर शोरे, पॉली दा नहीं तो रेपूटेशन भी हवा पानी हो जाएगी, okay, before you go to the part where you will see which other movies you should see, or which are not worth your time, it's time for me to remind you to like the video when it ends, and please do subscribe if already not done so, now, let's get back to the movies. Horror movies का मज़ा तब तक नहीं आता जब तक थेटर में आप अपनी सीट पे एक दो जटके ना खा लें, The Nun एक ऐसी ही फिल्म है, डिरेक्टर कॉर्ण हार्डी, who was known to make music videos की ये second movie है, पहली भी होररी थी, The Hello, 2015 की, which was quite okay and did a good business, The Nun, Conjuring सीरीज में अगला कदम, the trailer is a lot promising, जिनको डर लगता हो, वो जरूर जाएं, don't miss, you'll love the cinematography, बाकी मेरे जैसे घर बैठके रिव्यूस से ही खुश हो लें, यार ये हॉरर फिल्मों के सीन दिन में क्यों नहीं बनाना है, अईययो, मेरे को तो बहुत डर लगता है, सब पापकान भी गिर जाता है और पेपसी भी नाक में गली-गलीयां is a psychological thriller based on a true story, you can see the good character acting of Manoj Bajpai and Ranvir Shiro in this, अरे वा, Ranvir again, ये picture उन लोगों के देखने की है, जो suspense thrillers पसंद करते हैं, Manoj Bajpai बड़ा disturbed किसम का character play कर रहा है इसमें, ऐसा शक्स जो पुरानी दिल्ली की तंग गलीयों की भूल-भूलियां में खो गया हो, इस पुरानी आर्ट मुविस की तरह होती हैं, सीट पे तो बांदे रखेंगी, पर एंटर्टेन्मेंट नहीं मिलेगा, ये रियलेटी मुविस एवार्ड शेवार्ड के लिए तो ठीक हैं, और बॉक्स ओफिस कलेक्शन थोड़ा धीला ही रहता है, कुछ तो डिप्रेशन भी दे जाती हैं मुझे तो ये थे कुछ इंपॉर्डंट फिल्मे जो इस हवते रिलीज होने जा रही है, स्लैश हो गई है, इनके अलावा इर्फान कान की पजल और लेला मज्डू भी है, तो नाव, ये एजिली डिसाइड विच वन्स तो वाच और विच वन्स विली प्रकोदाल, तेक केर, बाई!